तुम जो गुस्सा भी करो तो मुझे प्यार लगता है। जाने क्यों मैं तो जो भी कहूँ तुम्हें इकरार लगता है। जाने क्यों छोड़ो भी ये अदा, पास आके जरा बात दिल की कोई कह दो ना। हे सोना, हे सोना। तेरा फितूर जब से चढ़ गया रे, रब से मिला एक अयान बन गए, ख्वाबों का मेरे मकान बन गए।
आपकी तारीफ में क्या कहें, आप हमारी जान बन गए।
ना हमारा हुआ ना तुम्हारा हुआ, इश्क का ये सितम ना गवारा हुआ।
Hey guys, welcome back to my channel. I hope आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। मैं भी बहुत ज़्यादा अच्छी हूँ। और ना फाइनली मैंने karwa chauth का लुक कर, कर ही लिया, because बहुत दिन से मन कर रहा था पर मैं कर नहीं पा रही थी, because Navratri थी तो गरबे होते थे तो मेरा मन कर जाता था वहाँ जाने का, फिर एक दो दिन का गैप हो जाता था। तो मेरा मन कर, कर रहा था काफ़ी दिन से, तो मैंने सोचा दो तीन लुक तो एटलीस्ट डालूँ मैं karwa chauth के। सो, ये वाला मैंने थोड़ा सा मॉडर्न टाइप का क्रिएट किया है। लाइक आजकल के लोग कैसे करते हैं, बहुत ज़्यादा हैवी हैवी सा नहीं करते हैं, बट यार करते हैं कि डिसेंट लगे लुक और बहुत कम ज्वेलरी के साथ। और ऐसा ही कुछ मैंने देखा भी हुआ है, इसीलिए मैंने कुछ न्यू स्टाइल का क्रिएट करने की कोशिश की है। और ये ना मतलब मॉडर्न टाइप्स लोगों के लिए मेकअप लुक है। सो प्लीज़ मुझे जज मत करना कि आपने ब्लाउज़ ऐसा पहना है या साड़ी नेट की पहनी है या बिंदी नहीं लगाई है, क्योंकि यार जो मॉडर्न मतलब थोड़े आजकल के लोग होते हैं ना, उनको थोड़ा सा ऐसे ही पसंद आता है। आप देख लो एक्ट्रेस लोग, एक्ट्रेस वगैरह होती हैं, हीरोइन वगैरह, वो ऐसा ही कुछ करती हैं, मतलब मैंने देखा हुआ है। सो आप लोग प्लीज़ जज मत करना, कमेंट्स गंदे मत करना, आप समझना। और या ये वाला लुक ना बहुत ज़्यादा डिसेंट एंड अट्रैक्टिव लग रहा है और बहुत ही सिंपल लुक है। मतलब ज़्यादा ज़्यादा मैंने सामान नहीं लिया, बहुत कम कम सामानों मतलब प्रोडक्ट के साथ मैंने क्रिएट करने की कोशिश की है। और जितना अट्रैक्टिव लग रहा है उतना इजी भी है गाइस। सो प्लीज़ ज़रूर इसको वॉच करना एंड अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना। एंड या गाइस, अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है ना, तो यार क्या कर रहे हो यार, मैं कब से आप लोग को बोल रही हूँ, दो साल हो गए बोल रही हूँ इंस्टाग्राम में फॉलो कर लो, अब तो फॉलो कर लो, जाओ और मेरी आईडी है खुशी ज्ञानचंदानी, फॉलो करो आना, मैं बहुत अच्छी अच्छी रील्स वगैरह डालती रहती हूँ और आप लोग से बात भी करती हूँ, ऐसा तो नहीं है बात नहीं करती हूँ। ओके सो ये ये वाला लुक आपको कैसा लग रहा है फर्स्ट ऑफ ऑल कमेंट करके बताओ। मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, डिसेंट टाइप का लुक लग रहा है, मतलब बोल्ड लिप्स के साथ, ज़्यादा मैंने कुछ हैवी ज्वेलरी वगैरह डाली नहीं है। सो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी ये वीडियो। सो वीडियो को फुल वॉच करना। Okay, if you like my content so please do subscribe my channel. Now without any waste of time let get started.
Okay guys, मैं आ गई हूँ वॉइस ओवर में और सबसे पहले मैं अपनी स्किन केयर अच्छे से करूँगी because मेरे फेस में आ गया है पिंपल, आपको सामने ही सामने दिख रहा होगा। ओके, सबसे पहले यहाँ पे मैं एब्स गुडनेस का टोनर लगा रही हूँ। टोनर ज़रूर लगाया करो, आपके जितने पोर्स होते हैं ना सब मिनिमाइज़ हो जाते हैं। सो स्किन केयर करना बहुत ज़रूरी है। स्किन केयर करोगे तभी आपका बेस बहुत ज़्यादा लंबे समय तक टिका भी रहेगा। गुड वाइब का विटामिन सी वाला यहाँ पे मैं फेस सीरम लगा रही हूँ। इसका टेक्सचर ना वाटर बेस है, मतलब वाटर बेस्ड टेक्सचर है इसका, तो बहुत ज़्यादा ऑयल ऑयल नहीं लगता है। तो अगर आपकी स्किन मेरी तरह है, कॉम्बिनेशन है, तभी आप इसको ट्राई कर सकते हो। काफ़ी अच्छा सीरम है। सो जल्दी जल्दी आप मत लगाते जाओ, ठीक है, थोड़ा थोड़ा टाइम रुको, स्किन के अंदर अब्जॉर्ब होने दो, स्किन के अंदर अब्जॉर्ब होने दो। सी जी जी कॉस्मेटिक की ये मॉइस्चराइजिंग क्रीम है, इसको ना मैं डेली रूटीन में भी लगा लेती हूँ कभी कभी। इससे मैं बहुत अच्छे से जब मैं मसाज करके सोती हूँ सुबह, बहुत ग्लोई ग्लोई से इफेक्ट आता है। सब काफ़ी अच्छी लगती है मुझे वाली क्रीम। जेल बेस्ड टेक्सचर है इसका, तो जब तक ये मेरे फेस के अंदर अब्जॉर्ब हो, वही जो बची है हाथ में वही मैं अपने हैंड्स में लगा लूँगी। माई ग्लैम की लिप बाम लगाई एंड यहाँ पे मेरी skin care complete. Okay, skin care complete करने के बाद अगर आप बेस बनाते हो ना, बहुत अच्छा लगता है। स्किन केयर के बिना बनाओगे ना तो अच्छे से ब्लेंड तक नहीं होगा, आप कभी भी ट्राई करके देख लेना। मैं सोच रही हूँ एक वीडियो डालूँ क्या without skin care, without skin care and with skin care. <laughs> देखती हूँ, ट्राई करती हूँ। यहाँ पे मैंने हिलेरी रोजा का प्राइमर लगा लिया। अच्छे से प्राइमर ज़रूर लगाया करो, आपके जितने पोर्स होते हैं ना ब्लर हो जाते हैं, फिल हो जाते हैं, बेस लंबे समय तक टिका रहता है, स्मूथ बनता है आपका बेस। रेने कॉस्मेटिक का यहाँ पे अठारह, हाँ वन एट नंबर है इसमें मेरा फाउंडेशन का, और इसको मैं सेकंड टाइम ट्राई कर रही हूँ। I don't know, ये ना बहुत ज़्यादा थिक था, तो मैंने सोचा चलो एक बार और ट्राई करके देखती हूँ कि मतलब अच्छे से लगता है नहीं लगता है। तो मैं आप लोग के सामने ही ट्राई कर रही हूँ। अच्छे से डॉट डॉट करके अपने फेस में अप्लाई करूँगी। इसका टेक्सचर बहुत ज़्यादा ही थिक था और इसकी फ्रेगरेंस बहुत गंदी थी गाइस। यहाँ पे अच्छे से मैं पहले ब्रश की हेल्प से ब्लेंड करने की कोशिश कर रही हूँ। और हाँ, अरे मैं ये क्लिप तो डालना ही भूल गई, वो जो मेरा पिंपल था ना उसमें मैंने थोड़ा सा ग्रीन कलर, कलर करेक्टर किया था, या मैं डालना भूल गई। अभी क्या कर सकते हैं, भूल गई होंगी।
अब मैंने किया ना, अभी जब मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ तो पता नहीं इसमें से क्या हल्का हल्का सा निकल रहा है। हाँ एट the end मैंने सही कर लिया था बट इसकी सारी कवरेज चली गई। तो अभी मैं क्या कर सकती हूँ, इसीलिए मुझे सच बताऊँ मतलब मैं रेकमेंड नहीं करूँगी ये फाउंडेशन। ओके एनीवेज पर्पल की पैलेट से, फेस पैलेट से अच्छे से अपने कंसीलर वगैरह हाइड कर लिए हैं मैंने। ये पैलेट भी काफ़ी अच्छी पैलेट है, हाँ। और ऐसी सेम नाइ सॉरी नायका की आती है, इनसाइट की आती है। अगर आप ये वाला नहीं परचेस कर सकते ना तो आप इनसाइट का तो डेफिनेटली परचेस कर सकते हो। हिलेरी रोडा का यहाँ पे मैं पाउडर लगा रही हूँ, ये सेटिंग पाउडर है। अच्छे से मैं इससे अपने बेस को, अंडर आई एरिया को सबसे पहले मैं सेट करती हूँ एंड साथ ही साथ इसी से अपने पूरे फेस को भी मैं सेट कर लूँगी। आप छोड़ दो, लगा करके छोड़ दो जब तक आप ना अपनी आईब्रोज फिल कर लो। इससे क्या होता है, इसको जितना प्रोडक्ट खाना होता है ये खा लेता है, सोक करना होता है, सीधी बात बोलूँ सोक करना होता है, कर लेता है। आप लगाने के बाद तुरंत इसको रिमूव करोगे ना तो केकी हो जाएगा लुक, मतलब आपका बेस केकी हो जाएगा, मैं क्लियरली बोल रही हूँ। पर्पल की पैलेट से मैंने अच्छे से यहाँ पे अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लिया ब्राउन शेड से एंड जब तक मेरा बेस भी रेडी है उसको मैं पाउडर वगैरह सब निकाल रही हूँ अच्छे से। अभी देखो बिल्कुल भी गंदा नहीं हो रहा है, केकी नहीं हो रहा है, because मैंने छोड़ा था उसको काफ़ी टाइम के लिए, ठीक है, मतलब दस मिनट के लिए, जब तक मैं अपनी आईब्रोज़ फिल कर रही थी। यार आईब्रोज़ फिल करने मुझे टाइम लग ही जाता है, क्या करूँ, मुझे सबसे गंदा काम पता है क्या लगता है, आईब्रोज़ को फिल करना। और हाँ सेकंड आई लैशेस लगाना बहुत बोरिंग काम लगता है यार, सच में यार। मतलब स्विस ब्यूटी की मैं आई शेडो पैलेट ले रही हूँ और उसमें से मैंने ना लाइट कलर का ब्राउन शेड लिया है, आपके सामने जो लिया वही, और उसको ना मैं रेने कॉस्मेटिक वाले फ्लफ़ी ब्रश से अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, ठीक है। ब्लेंड करती जा रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड कर लिया, ज़्यादा ऊपर मत लेके जाना, ब्लेंडिंग में अच्छे से टाइम दो। उसके बाद सबसे डार्क कलर का ब्राउन शेड ले करके अपनी क्रीज में अच्छे से ब्लेंड करती जाऊंगी, ज़्यादा ऊपर नहीं लेके जाऊंगी, सिर्फ मैं अपनी क्रीज लाइन में ही ब्लेंड कर रही हूँ, ओके। या मैं मतलब जितना मैं बहुत टाइम देती हूँ अपने eye makeup को कि भाई जितना मतलब जब तक मैं सेटिस्फाई नहीं होंगी ना तब तक मैं अपना I look करती रहूँगी। अभी देखो I look हो गया है, देखो थोड़ी आई को डेप्थ क्रिएट हो गई, मतलब डेप्थ मिल गई है जब मैंने क्रीज लाइन में इतना लगाया ना डार्क शेड। एल एटीन का मैं काजल ले रही हूँ, बहुत ही सस्ता वाला काजल है और बहुत अच्छा चलता है। मतलब अभी इसमें मैं नीचे ब्राउन कलर लेके थोड़ा सा फिल, थोड़ा सा मोटा थिक कर रही हूँ उसको, और ताकि ये मतलब स्मज भी ना हो, क्योंकि गर्मियाँ भी हैं तो पसीना वसीना आए तो स्मज भी ना हो।
तो वाटर प्रूफ भी हो जाता है इससे। और फिर मैं एक फ्लफ़ी ब्रश लेके मिनीसो का और साथ ही साथ इन दोनों को ऐसे ब्लेंड कर रही हूँ ताकि स्मोकी सा इफ़ेक्ट आ जाए। स्मोकी इसी को बोलते हैं। अगर आपको स्मोकी लुक करना है तो आप नीचे से ऐसे कर सकते हो, काजल लगा के उसके नीचे मैंने आई शेडो लगाया, फिर इसको सबको ब्लेंड किया, ठीक है। फिर से वही मैंने शेड लिया जो मैंने अपनी आइज़ में लगाया था, ब्राउन शेड, और उससे ही मैं कंटूरिंग स्टार्ट कर रही हूँ, ठीक है। पतले से ब्रश से मैंने कॉन्टोरिंग करना स्टार्ट की। मुझे जहाँ जहाँ लगाना था अपने चीक बोन्स में, जॉ लाइन में, क्यूपिड बो में, फोर हेड में, जहाँ जहाँ पे, चीक बोन्स में नहीं, सॉरी क्या बोलते हैं, चीक बोन्स ही बोलते हैं ना, सॉरी मैं भूल गई। नोज़ में, नोज़ को थोड़ी सी नोज़ ना पतली लगने लगती है, स्ट्रेट लगने लगती है, और कॉन्टोर करना ना बहुत ज़रूरी है। मतलब कॉन्टोर करने के बाद आपका फेस थोड़ा पतला लगता है, चिजल लगता है, डायमेंशन मिल जाती है, और या ठीक है। अभी जो जो हमने किया ना उसको मैं ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से, जहाँ जहाँ हमने कॉन्टोरिंग की है, ठीक है। अभी अच्छे से एक ब्रश की हेल्प से मैं ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद ये है पैलेट है पॉप एक्सो की, ये मैंने खुद परचेज़ की थी, बहुत मुझे अच्छा लगा था इसका पैकेजिंग। उससे मैंने दोनों ही शेड ले करके और अच्छे से मैंने अपने जहाँ जहाँ मैंने कॉन्टोरिंग किया ना उसी के ऊपर लगा लिया मैंने। ज़्यादा मैं चीक, मैं एप्पल ऑफ द चीक में नहीं लगाती, मैं ज़्यादातर चीक बोन्स में ही लगाती हूँ। उसी से मैंने गोल्डन कलर का हाइलाइटर लेके जहाँ जहाँ मेन मेन पॉइंट्स है लगा लिया, चीक्स में और नोज़ में, क्यूपिड बो में, क्यूपिड बो में और फोर हेड में, आइज़ के कॉर्नर में और ब्राउ बोन में, यहाँ यहाँ जहाँ जहाँ मतलब मेन मेन पॉइंट्स हैं इसके वहाँ वहाँ पे मैंने लगा लिया। काफ़ी अच्छा वाला हाइलाइटर है, नेचुरल सा, बिल्कुल नेचुरल सा ग्लो प्रोवाइड करता है। और गोल्डन कलर का मुझे थोड़ा यूज़ करना था तो ये थोड़ा सा गोल्डन कलर का ही था। नायका का ये कर्ल, हाइपर कर्ल है आई थिंक, एक मिनट, नायका का ये मस्कारा था और मैंने इसका, मैंने इसको खुद ख़रीदा था, पता है, इतना सही मस्कारा है। मतलब अभी ये थोड़ा सूख गया था तो मैंने इसमें लेंस वाटर डाली थी, इसकी फ्रेगरेंस भी गाइस बहुत अच्छी है। और अगर आप इसको बिना आई लैशेस के भी लगाना चाहो तो बहुत इजीली ना ये बहुत वॉल्यूम देता है, दे देता है आई लैशेस को, तो काफ़ी अच्छा है मतलब, ठीक है। अपर लैशेस लोअर लैशेस में लगाऊंगी। और मैं थक गई थी मेकअप करते करते, तो यहाँ पे मैं पानी पी रही थी, इतना बड़ा पिंपल भी आ गया तो वहाँ दर्द भी था थोड़ा। अच्छा ऐसा होता है ना, जहाँ लगी होती है वहीं पे बार बार लगती है, ऐसा होता है ना। अच्छे से एन वाई बे की सेटिंग स्प्रे से सेट कर लिया। यहाँ पे मैंने ना क्या किया, आई लैशेस कर्ल करना भूल गई थी और इतनी देर से मैं अपना आई लैशेस ग्लू ढूंढ रही थी, मुझे मिल ही नहीं रहा था। तो फिर मैंने क्या किया, एट the end अब मैं कर्ल ही कर लेती हूँ, अब क्या इतना परेशान होना। उसके बाद मैंने अच्छे से कर्ल कर लिया, फिर से मस्कारा लगाया और यहाँ पे मैं फेसेस कनाडा का ब्राउन कलर का लिप लाइनर लिया, उससे मैंने कर लिया, ठीक है, लाइन क्रिएट कर ली। यहाँ पे बेला वॉस की ज़ीरो एट नंबर है इस लिपस्टिक का, बिल्कुल ना जामुनी टाइप का शेड नहीं होता है, डार्क पिंक कलर का, रानी टाइप का, क्या बोल सकते हैं इसको, बहुत डार्क शेड था, तो वो मैंने लगा लिया क्योंकि मेरे साड़ी से मैचिंग था ये शेड। पहले तो मैं ब्राउन लगाने वाली थी, अभी यहाँ पे मैंने साड़ी पहन ली। अभी ये वाला मैंने थोड़ा सा कर लिया था, मतलब कि मैंने कहा शूट कर लेती हूँ, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होगा। सामने आपको दिख ही रहा होगा मेरी मशीन मैंने गर्म करने के लिए रखी है। आज ना मैं बाल स्ट्रेट करने वाली थी, तो मैंने सोचा थोड़ा बहुत आपको भी दिखाई देता हूँ, देती हूँ, सॉरी वीडियो मैंने स्पीड में कर दी थी, ठीक है। बालों में मैंने अच्छे से सीरम लगा लिया। अगर सीरम नहीं लगाओगे ना गाइज तो आपके जो बाल है ना वो खिंचने लगेंगे स्ट्रेटनिंग के टाइम। और अब देखो मेरे बाल कितने अच्छे से लाइक स्मूथ स्मूथ से, मतलब बहुत शाइनी शाइनी से हो गए हैं। और यहाँ पे मैंने अपनी साड़ी पहन ली, ब्लाउज़ पहन लिया। अभी मैं देख रही थी ऐसे पहनूँ कि वैसे पहनूँ, कैसे पहनूँ। <laughs> लुक ओवरऑल लुक बहुत प्यारा लग रहा है। यहाँ पे मैंने अपना नेकलेस डाल दिया। अभी यहाँ पे मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालूँगी because मैंने थोड़ा मॉडर्न टाइप का रखा है, ऐसा नहीं है कि मेरे पास था नहीं, बट या बस एक मंगलसूत्र डाला एंड चूड़ियाँ पहन रही हूँ, हैंड क्रीम लगाई एंड या ये मेरा फाइनल लुक है। I hope आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर गाइस वीडियो पसंद आएगी ना तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके जाना, ऐसे मत जाना, आप लोग चले जाते हो। ओके या तो मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, love you, take care.